भारत मता की बारत मता की इनकलाब बंदे बंदे आप सब लोगों का तहे दिल से बहुत बहुत शुक्रिया इतनी तपती धूक के अंδर इतनी डेर से इतनी बड़ी संख्या में आप लोग मेरा इंतिजार कर रहे हैं मैं आपका तहे दिल से बहुत बहुत शुक्रियादा करना चाता हूँ जितने लोग इस वक्त टीवी में देख रहे हैं उन सब दर्शकों का काभी मैं तहीं दिल से शुक्रियादा करना जाता हूँ सबको मेरा नमशकार, सबको मेरा प्रिणाम दोस्तों सीधा जेल से मैं आप लोगों के बीच में आ रहा हूँ आपके बीच में आके बहुत अच्छा लग रहा है पचास दिन के बाद अभी अभी मैं मेरी पत्नी भगवन्तमान साब हम लोग कनौट प्लेस में हनुमान मंदिर में गये थे हनुमान जी का आशिरवाद लिया, उनके दर्शन किये फिर शिपजी के मंदिर गए, शनी जी महाराज के पास गए उनका सब का आशिरवाद लिया बजरंग बली की खूब क्रिपा है हमारे उपर, हमारी पार्टी के उपर, देशवासियों के उपर उनी की क्रिपा से आज अचानक मैं आप लोगों के बीच में होने तो किसी को उमीद नहीं थी कि चुनाब के बीच में मैं जेल से बहारा जाओंगा लेकिन उपर बजरंग बली की खुर्पा है, नुवान जी की खुर्पा है हम लोगों के उपर और चमतकार हुआ और आज मैं आप लोगों के बीच में हूँ दोस्तों हमारी आम आदमी पार्टी एक छोटी सी पार्टी है दो राज्यों के अंदर है अभी दस साल पुरानी पार्टी है हमारी पार्टी को कुचलने में खतम करने में प्रधान मंत्री जी ने कोई कसर नहीं छोड़ी एक साथ हमारी पार्टी के चार टॉप के नेता जेल भेज़ दिये एक साथ अरविन केजरीवा मनीज सिसोदिया संजे सिंग सतिंदर जेन बड़ी बड़ी पार्टीओं के अगर चार टॉप के नेता जेल चले जाएं पार्टी खतम हो जाती है आम आदमी पार्टी के चार टॉप के नेता इन्होंने जेल भेज़ दिये उन्होंने सोचा कि पार्टी खतम हो जाएगी लेकिन ये पार्टी नहीं है ये एक सोच है जितना ये खतम करना चाते है उतना ये बढ़ती जाती है ये क्रश करना चाते है प्रधान मंत्री जी आम आदमी पार्टी को जो लोग मोदी जी से मिलने जाते हैं वो कई लोग हमें भी जानते हैं वो बाहर आके हमें बताते हैं कि आपके बारे में सबसे पहले मोदी जी से जो भी मिलने जाता है सबसे पहले वो केजरी वाल की और आम आदमी पार्टी की 10 से 15 मिनिट बात करते हैं उनको कहते हैं कि आने वाले समय के अंदर आम आदमी पार्टी ही देश को भविश्य देने वाली है वो खुद भी मानते हैं इसलिए वो चाहते हैं कि आज ही आम आदमी पार्टी को बढ़ने से रोका जाए, इनको कुचल दिया जाए ये ताना शाहिए अगर उनको लगता है कि आम आदमी पार्टी आने वाले समय में बीजेपी को चैलेंज देने वाली है आप अच्छे काम करो, आप देश को भविश्य दो, आज आपकी सरकार है केंदर केंदर आप देश के लिए काम करोगे, आम आदमी पार्टी को कोई पूछेगा ही नहीं लेकिन आप कुछ काम नहीं करो और आम आदमी पार्टी को कुचल दो ये जनतंत्र नहीं है, ये इस देश की जनता पसंद नहीं करोगे इन्होंने आम आदमी पार्टी को गुचलने में कोई कसर नी छोड़ी, छोटे से लोग हैं हम लोग, छोटी सी पार्टी है, 75 साल के अंदर इस कदर किसी पार्टी को और कि उसके नेताओं को प्रताडित नहीं किया गया, जिस तरह से प्रधान मंत्री मोधी जी ने आम आदमी जेल भेज दिया, प्रधान मंत्री जी कह रहे हैं, ने भ्रष्टाचार से लड़ रहा हूँ, देश के सबसे बड़े चोड, उचक्के और डकैतों को उन्होंने अपनी पार्टी में शामिल कर लिया, जिन लोगों को दस दिन पहले मोधी जी कहते थे, 70 हजार करोड का इसने खोटाला कर दिया, थोड़े दिन के बाद उसी आदमी को अपनी पार्टी में शामिल करकर किसी को डिप्टी सीयेंग बना देते हैं, किसी को मंत्री बना देते हैं, और उनके सारे E-đडी और GBI के मामले खतम कर देते हैं, और कहते हैं, मैं भरष्टाचार से लड़ रहा 2015 में जब दिल्ली में हमारी सरकार बनी थी हमारे एक मंत्री का एक और्डियो मेरे पास किसी ने वाटसअप कर दिया उस और्डियो में मेरा मंत्री किसी दुकान वाले से पांचलाक रुपे मांग रहा था किसी मीडिया वाले को नहीं पता था, विपक्ष को नहीं पता था, आप लोगों को याद होगा, मैंने अपने खुद मंत्री को CBI के हवाले कर दिया, जेल बेज दिया था अपने मंत्री को, ये होती है भरष्टाचार के खिलाफ जड़ाई, पंजाब के अंदर मेरा एक मंत्र मेरा एक मंत्री ब्रष्टाचार में मेरे को पता चला कि वो पैसे मांग रहा है, वहां पे मान साब ने उसको किसी को भी विपक्ष को नहीं पता था, मीडिया को नहीं पता था, हमने अपने मंत्री को उपा के जेल में बेज दिया, तुम देश के सारे चोर उचके डकैतों क को अपनी पार्टी में शामिल कर लो, और केजरी वाल को जेल बेजदोर को मैं ब्रष्टाचार के खिलाफ लड़ रहा हूं, तो आप ब्रष्टाचार के खिलाफ नहीं लड़ रहे हैं, प्रधान मंत्री जी आप देश वासियों को बेवकूप मत समझो, देश बच्चे के खिलाबान के उपर हो रहा है, कि सारे चोर चको को अपनी पार्टी में शामिल करके और एड़ी और सीवेया के सारे केस उनके रफा रफा कर लोगे, केजरी वाल को क्यों गिरफतार किया, केजरी वाल को गिरफतार करके उन्होंने एक मैसेज दिया है सारे देश को, कि एक बेहद खतरनाक मिशन चालू किया हुआ है प्रधान मंत्री जी ने बहुत ही खतरना है देश वासियों को यह समझने की अब जब मैं बोलने जा रहा हूं समझने की जरूरत है उस मिशन का नाम है वन नेशन वन लीडर देश के सारे नेताओं को खतम करना चाहते हैं मोदी जी और इसको दो स्तर के उपर इस मिशन को चला रहे हैं जितने विपक्ष के नेता हैं उनको जेल भेजेंगे और जितने बीजेपी के नेता हैं उनको सबको निपता देंगे उनकी राजनीती खतम करते जाएंगे उनको सबको निपडाते जाएंगे विपक्ष के अंदर आज इनों ने मनीज सिसोधिया को जेल बेज दिया संजय सिंग को जेल बेज दिया सतंदर जैन को जेल बेज दिया केजरिवाल को जेल बेज दिया हिमन सुरेन को जेल बेज दिया मंता दीदी के कई मंत्रियों को जेल स्टेलिन के कई मंत्रियों को जेल बेज दिया केरेला के सीम के पीछे पड़े हैं अगर ये चुनाव पी जीत गए मेर से लिखवा लो एफिडेविट के उपर थोड़े दिन के बाद मंता दीदी जेल में होगी तेजसभी आदफ जेल में होगा स्टेलिन साथ जेल के अंदर होंगे पिनरही विजेन जेल के अंदर होंगे उद्धव ठाकरी जेल के अंदर होंगे जितने ही विपक्ष के नेता हैं ये सारे जेल के अंदर होंगे अगर ये चुनाव जीत गए इन्होंने बीजेपी का एक नेता नहीं छोड़ा आडवानी ची की राजनीती खतम कर दी, इनोंने मुर्ली मनावर जोशी की राजनीती खतम कर दी, सुमित्रा महाजन की शिवराज सिंग चोहान जिसने मध्यपरदेश का चुनाव जीत के दिया इन लोगों ने, शिवराज सिंग चोहान ने उसको मुख्यमंतरी ने बनाया उस संद्रा की एक हिमकर वसंद्रा राजी की राजनीटी कंजी इननोंसे हैं साकि में और अगला किसका नंबर है कि योगी आदित्किनाथ कि अगर यह सब गए मेरसे लिखवालत 2 महिने के अंदर इत्रुर्परदेश का मुख्यमंत्री बददेंगे योगिया दिप्तिनाद की राजनीती खभ्थ करेंगे, उनको भी निप्टा देंगे. यही तानशाही है दोस्तों. वन नेशन, वन लीडर यह चाहते है, एक ही तानशाह इस देश के अंदर बचेगा, हमारा देश बहुत महान है. चार हजार पाँच हजार साल पुराना हमारा देश है इसके पहले पिछले चार हजार साल में कई मौक्य आए जब इस देश के ओपर ताना शाहों ने कबजा करने की कोशिश की लेकिन हमारे देश के लोगों ने उन ताना शाहों का तख्ता उखाड़ के फेक दिया जब जब हमारे देश में ऐसा मौका आया कि ताना शाह ने हमारे देश के ओपर गब्जा करने की कोशिश की इस देश की जंता ने उसका तखता उखाड़ के फेक दिया आज एक ताना शाह इस देश से जनतंत्र खतम करना चाहता है, आज एक ताना शाह इस देश से लोक्षाही खतम करना चाहता है, मैं पूरे तन्मन धंसे लड़ रहा हूं, संगर्श कर रहा हूं उस ताना शाह के खिलाव, एक सो चालिस करोड लोगों का साथ चाहता हूँ मेरे अकेले के करने से नहीं होगा एक सो चालिस आज मैं आप लोगों से भीख मांगने के लिए आया हूँ एक सो चालिस करोड लोगों से भीख मांगने के लिए आया हूँ मेरे देश को बचा लो मेरे भारत वर्ष को बचा लो मेरे भारत वात्मा इस दाना शाही से बचा लो मेरे देश को मैं सुप्रीम कोर्ट का बहुत बहुत शुक्रियादा करना चाहता हूं उन्होंने किस दिन दिये हैं एक एक दिन में 24 घंटे हैं मैं एक दिन में 24 में से 36 घंटे काम करूँगा पूरे देश बर में गुमूँगा इस ताना शाही को रोकने के लिए दोस्तो जितनी मेरे अंदर ताकत है मैं मेरे सब कुछ कुर्बान है देश के लिए मेरे खून का एक खट्रा मेरे देश के लिए मेरे शरीर का एक कट्रा मेरी जिंदीगी का एक पल मेरे देश के लिए मेरे देश को गचाने के लिए मैं पूरे देश में जाओंगा दोस्ते अब एक बहुत महत्वपून बात करने जा रहा हूं उसको ध्यान से सुनना ये लोग इंडिया गठवंदन से पूछते हैं आपका प्रधान मंतरी कौन होगा मैं बीजेपी से पूछता हूँ आपका प्रधान मंतरी कौन होगा आप लोग सोच रहे होंगे केज़िवाल क्या बात कर रहा है मोदी जी होगे नहीं मोदी जी अगले साल 17 सितंबर को 75 साल के हो रहे है बीजेपी के अंदर मोदी जी ने 2014 में मोदी जी खुद ने रूल बनाया था कि बीजेपी के अंदर जो भी 75 साल का होगा उसको रिटायर कर दिया जाएगा सबसे पहले आडवानी जी को रिटायर किया गया उसके पहाद मोडली मरोर जोशी जी को रिटायर किया गया फिर सुमित्रा महाजन को रिटायर किया गया फिर यश्वन सिना को रिटायर किया गया अब मोडी जी अगले साल 17 सितंबर को रिटायर होने वाले हैं तो मैं बीजेपी से पूछना चाहता हूँ तो आपका प्रदानमंत्री का दावेदार कौन है। दोस्तों अगले साल 17 सितंबर तक अगर इनकी सरकार बनी तो उस पे भी आऊंगा मैं। तो मैं लोगों को देश के लोगों को अगाँ करना चाहता हूँ। मोदी जी अपने लिए वोट नहीं मांग रहे। मोदी जी अमिच्छा को प्रदानमंत्री बनाने के लिए वोट मांग रहे। मैं पूछना चाहता हूँ मोदी जी से और हमिच्छा जी से ये मोदी की गारंटी पूरी कौन करेगा क्या मिच्छा मोदी की गारंटी पूरी करेंगे जब आप अगर जो जो वैसे तो मेरे को लगता मैं भी आंगा उसके ओपर मुझे नहीं लगता इनकी सरकार बन रही है लेकिन जो जब BJP के वोड देने जाएं वो यह सोच के जाना कि आप मोदी जी के नाम पे वोड नहीं दे रहें आप अमिच्छा के नाम पर वोड दे हुआ अब एक खुश खबरी है आप लोगों के लिए अब एक खुश खबरी है सब को बता दे ना जो मैंने बाते कहीं है बड़ी सोच समझ के कहीं है वहां बैठके यही सोच रहा था 50 दिन से दोस्तों पूरे देश के मेरे को बाहर निकले हुए 20 घंटे हो गए इन 20 घंटों के अंदर भी मैंने रात भर में जन्ता से बात कर रहा था लोगों से फोम कर रहा था रात को आंधी आई दी पिछले 20 घंटे में मैंने जो बात चीत करी है कई बड़े बड़े एक्सपर्ट से बात की चुनाव विशलेशिकों से बात की से बात की जन्ता से बात की फोन पे लोगों से मेरा अपना आकलन है कि चार जून के बाद इनकी सरकार नहीं बंगरी मोगी सरकार नहीं दोस्तों अगर मैं गलत हूं तो मेरे को बताना हर्याना में इनकी सीट कम हो रही है राजस्तान में कम हो रही है करनाटक में कम हो रही है दिल्ली में कम हो रही है जिहार में कम हो रही है महराष्ट में कम हो रही है करनाटक में कम हो रही है बंगाल में कम हो रही है जारखंड में कम हो रही है इन्डिया गठ्वंदन की सरकार बन रही है आम आदमी पार्टी उस सरकार का हिस्सा होगी दिल्ली को पूर्ण रज दिलाएंगे दिल्ली का एलजी लोगों का एलजी होगा दिल्ली का एलजी दिल्ली वालों का एलजी होगा गुजराप से आया हुआ अभी दिल्ली के लोगों का एलजी होगा, दिल्ली के लोगों का वितास है, एक और पॉइंट है, जब मैं जेल के अंदर था, तो कुछ लोगों ने यह मुद्दा उठाया, केजरिवाल सी एंपद से इस्तीफा क्यों नहीं देता, दोस्तों केजरिवाल को कभी किसी पद का लालच नहीं हुआ, मैं अब मंत्री, मुख्य मंत्री, परदान मंत्री यह सब बने नहीं आया, इंकम टैक्स में कमिशनर की नौकरी करता था, कमिशनर की नौकरी छोड़के दिल्ली की जुगियों के अंदर, एक नी दो नी तीन नी दस साल तक मैंने दिल्ली की जुबियों के अंदर कांग किया है सुन्दर नगरी और नंगरी जुबियों कांग इंकम टैक्स कमिशनर की नौकरी छोड़के जब मेरे को दिल्ली की जंता ने पहली बार सीम बनाया असूलों के उपर 49 दिन के अंदर CM पत से इस्तीफा दे दिया था एक 85 की नौकरी कोई नी छोड़ता CM बनने के लिए लोग अपना दाया हाथ कटाने के लिए तयार होते हैं मैंने खुद से अपने आप CM की कुर्सी को लाथ मार दी थी 49 दिन के अंदर मेरे लिए CM पत इंपोर्टन नहीं है आज मैंने CM पत से इस्तीफा क्यों नहीं दिया जेल जाने के बाद दोस्तों पिछले 75 साल में भारत वर्ष में इतने राज्यों के चुना हुए इतने राज्यों के चुना हुए दिल्ली के अंदर सबसे एतिहासिक बहुमत से आम आदमी पार्टी जीती 55-56 परसेंट वोड एक बार 67 सीट एक बार 62 सीट इतने भारी बहुमत से आज तक कोई राज्यों की सरकार 75 साल में नहीं जीती इतने भारी बहुमत से जीतने के बावजूद जूटा केस अब उनको पता है वो हमें हरा नहीं सकते दिल्ली के अंदर उन्हें पता अगले 20 साल तक दिल्ली में आम आदमी पार्टी को कोई नहीं अरा सकता तो उन्होंने एक शड्यंत्र रचा राजनेतिक शड्यंत्र रचा केजरीवाल को जूटे केस में जेल भेज दो केजरीवाल को इस्तीफा देना पड़ेगा केजरीवाल की सरकार गिर जाए उन्होंने एक शड्यंत्र रचा मैंने कम मैं भी इस्तीफा नहीं दूगा तुम अगर जन्तंत्र को जेल में कैद करोगे तो जन्तंत्र जेल से चला के दिखाएंगे दोस्ते सरकार भी जेल से चला के दिखाएंगे कता इस्तीफा तुमारे ट्रैक्ट में फसने वाले नहीं है ये अगर हेमन सुरेन साब को भी इस्तीफा नहीं देना चीए था जेल से सरकार चलानी चीए अगर हमने स्तीफा दे दिया ये तो बड़ा अच्छा इनके लिए है जिस राज्य के अंदर ये चनाव हा रहेंगे उसके मुख्यमंतरी को पकड़ की जेल में डाल दो सरकार गिरा दो उसके मुख्यमंतरी को पकड़ की जेल में डाल दो सरकार आज मैं अगर दिल्ली की जेल के अंदर रहके दिल्ली की जेल से स्तीफा नहीं दे रहा वो इस ताना शाही के खिलाफ संघर्ष कर रहा हूं इसको समझ लेना है केज रिवाल को किसी पद का लालच नहीं है सौ सीएम की कुर्सी देश के नाम कुर्बान है मुझे पदा चला मेरे जेल जाने से बहुत लोग भावो क्यों करना चाहता हूं जिन लोगों ने अपनी दुआएं करोडो करोडो लोगों में पूरी दुनिया भर से करोडो लोगों ने दुआएं वेजी उनजी के आशिरवात का कमाल है कि आज मैं आप लोगों के बीच में हूँ आप लोग सब लोग सुखी रहें देश खुब तरक्की करें भले भूले आप सब लोग खुब खुश रहें ऐसी मेरी प्रभू से इच्छा है भारत मता की भारत झाल पर देशμो那 छप लोग खुब रहें भारत ऑनल पर लोग से अ